So hello everyone, welcome to student family. और फाइनली ये हमारी फर्स्ट लेक्चर रहने वाली है vedicmaths की, जहाँ पे हम बात करने वाले हैं 11 सीरीज के ऊपर। 11 सीरीज के ऊपर 11 सीरीज कहने का मतलब क्या है कि 2 digit multiply by 11, 3 digit multiply by 11 और 4 digit multiply by 11, 7 digit, 6 digit, 8 digit, कितना हो डिजिट हो मल्टीप्लाई बाई 11, एकदम तुरंत ऐसे निकाल दोगे, ठीक है, इस वीडियो के बाद। तो ऑलरेडी हमने देख रखा है सिलेबस वगैरह। अगर आपने अभी तक सिलेबस वगैरह नहीं देखा है, मैथ में कौन-कौन से चैप्टर्स इंपॉर्टेंट है, तो आप पहले जाकर उसको देख लो, क्योंकि वो कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट रहने वाला है। और एक बात, vedicmaths का इंट्रो भी उसी में है, ठीक है ना, तो उसको ज़रूर से ज़रूर जाकर देखो। एंड then अब हम बात करते हैं 11 सीरीज के ऊपर, ठीक है। तो ये हमारी फर्स्ट लेक्चर्स रहने वाली है vedicmaths की। और vedicmaths पढ़ने का ये फ़ायदे हैं कि हमारी जो कैलकुलेशन है वो एकदम एरो की तरह जाएगी, मतलब कि एकदम स्पीड में, एकदम 60 70 80 जितना कह दो, ठीक है ना। तो इसीलिए हम लोग आज देखने वाले हैं vedicmaths, ठीक है, 11 सीरीज। चलो तो फर्स्ट ऑफ ऑल बात करते हैं कि, अ, twenty two, twenty two multiply by eleven कैसे करोगे आप, कैसे करोगे 22 मल्टीप्लाई बाई 11 कैसे करोगे? वो ओल्ड वाली मेथड लगा कर इससे गुना, फिर इससे, फिर इससे, फिर इससे। हाँ, मुझे पता है कि आप लोग देख कर ही बता दोगे, देख कर ही बता दोगे, क्योंकि यहाँ पे 11 दिख रहा है ना, तो आप देख कर ही बता दोगे कि भैया इतना आंसर होगा। बट इसके ट्रिक्स हैं, अगर 4 डिजिट पे चले गए तब, 3 डिजिट पे चले गए तब, तब तो फिर, आ, थोड़े से सोचने पड़ेंगे ना। तो इसीलिए इस ट्रिक्स के माध्यम से हम लोग सीखेंगे कैसे निकाल सकते हैं, कैसे कैलकुलेशन कर सकते हैं। अब मान लो यहाँ पे 22 मल्टीप्लाई बाई 11 है, ठीक है, 22 मल्टीप्लाई बाई 11, 2 4 2। अब कहोगे ये कैसे निकाल लिया मैंने, अब कहोगे ये कैसे निकाल लिया। अगर ओल्ड मेथड से जाओगे इधर 2 2 मल्टीप्लाई बाई 11, अब इससे गुना 2 2, फिर इधर कट करोगे, फिर 2 2, ऐसे 2 2 2, ओ सॉरी 2 2 4 <laughs> 4। अब ये ओल्ड मेथड से जाओगे, ठीक है, तो इस तरह से जाओगे तो कितना समय लगेगा भाई, बहुत समय लग सकते हैं, बहुत समय लग सकते हैं, ठीक है ना। और समय का कीमती हर, हर एक मिनट का कीमत है एग्जाम हॉल में, ठीक है। तो इसीलिए हम लोग ट्रिक्स एंड टेक्निक्स पहले जानेंगे vedicmaths से, देन उसके बाद से हम लोग चलेंगे अपनी मैथ के ऊपर, चाहे वो हाइट एंड डिस्टेंस हो, आ, कोई भी चैप्टर्स हो, उसको अच्छे तरीके से कवर कवर करेंगे, ठीक है। तो ये हमारी कैसे किया, टू टू को एज it is ऐसे उतार दो 2, फिर इन दोनों को जोड़ दो, इन दोनों को जोड़ दो, मतलब 2 और 2। फर्स्ट स्टेप क्या है, 2 को 2 एज it is उतारना। अगर 11 दिख जाए, 11 दिख जाए, कितना हो डिजिट हो, 11 दिख जाए, तो उस विधि में हम लोग इस तरह से गुना करेंगे, ठीक है, धकाक से एकदम।
दो से दो को दो एज it is उतार दो और ये दोनों को जोड़ लो, दो और दो कितना होता है चार, फिर चार को यहाँ पे चार लिख दो और ये दो जो है लास्ट वाला, ये थर्ड स्टेप है, जो लास्ट वाला है दो, उसको दो को एज it is उतार दो, बस काम खत्म हो गए। इलेवन सीरीज के टू डिजिट वाले क्वेश्चन आंसर, बस काम खत्म। ये तो कहोगे कि टू टू है तो ये तो आसान था, हम तो ऐसे ही कर लेते हैं बिना आपके बताए हुए ही। लेकिन अगर मान लो यहाँ पे क्या रहे, अगर यहाँ पे रहे आपका seventy two, ninety two, eighty five, ऐसे कोई भी अंक मान लो, ठीक है, एटी नाइन, एटी नाइन, ठीक है, मान लो कितना एटी नाइन, और इसको सबको इलेवन से मल्टीप्लाई करने हैं, इलेवन से, इलेवन से, इलेवन से, इलेवन से, ठीक है, गुना करने हैं, ठीक है, गुना करने हैं। ट्रिक्स क्या है, बस ट्रिक्स लगाओ, आराम से निकालो। इसको टू को टू को एज it is to उतार दो, टू को एज it is to उतारने हैं और इन दोनों को जोड़ देने हैं, सात दो, सात दो, सुने नहीं, हाँ, सात दो नौ, नौ को ऐसे नौ लिख दिए, फिर as it is seven, as it is seven उतार दिए, बस काम खत्म, सात सौ बानवे ऐसे आंसर आ गए। ये है इलेवन सीरीज, ये है मल्टीप्लाई करने के तरीके। और ये तो आ, बस छोटा सा एक इसका नमूना है, छोटा सा इसका एक नमूना है। आगे इतने सारे मल्टीप्लिकेशंस मिलेंगे, आसानी से चुटकी में ऐसे कर लोगे, चुटकी में मतलब थिंक ऐसे आराम से कर लोगे, ठीक है ना। ये हमारी हो गई। कर कैसे रहे हैं एक बार समझ लो। टू को एज it is to उतार दिए, इन दोनों को जोड़ दिए, प्लस कर दिए, सात को और दो को जोड़ दिए आपस में, सात और दो कितना हुआ नौ, नौ को एज it is नौ लिख दिए, फिर सात को ऐसे सात उतार दिए, सात सौ बानवे, बस यही है आंसर इसका। मल्टीप्लाई कर लो, कैलकुलेटर खोलो और कैलकुलेटर से कैलकुलेशन कर लो, एकदम ऐसा ही क्वेश्चन आंसर आएंगे। अब यहाँ पे आते हैं 92 मल्टीप्लाई बाई 11, अब इसको कैसे करें, इसको कैसे करें, नौ दो तो ग्यारह होता है ना, तो इसको कैसे करें, बस वही सेम सेम फंडा है यार। जैसे दो को हम यहाँ पे दो लिख दिए और इन दोनों को जोड़ लो, नौ और दो ग्यारह, क्या हम यहाँ पे ग्यारह लिख दे, ग्यारह को क्या लिखते हो, अरे एक ही ना लिखते हो, ग्यारह को एक ही लिखते हो। हाथ में हासिल कितना बचा एक, हाथ में हासिल कितना बचा एक, अब एक को इसमें पास कर दो, नौ और एक दस, कितना होता है दस, तो दस को ऐसे दस लिख जो, बस काम खत्म, एक हज़ार बारह, बस ऐसे ही तो आ, बनाने हैं। ओल्ड मेथड से जाओगे कितने आ, समय लगेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा खूब से खूब पाँच, दो मिनट तीन मिनट लग सकते हैं। लेकिन अब यहाँ पे आते हैं 85 बाई मल्टीप्लाई बाई 11, इसी को उसी तरह से कर दो, 5 को 5 एज it is उतार दे और इसको जोड़ दो भाई, आठ पाँच तेरह, तेरह के तीन हाथ में एक, हासिल बचा ना, तो आठ और एक नौ, नौ सौ पैंतीस। बस ऐसे ही करने हैं। जैसे कि मान लो 89 था तो 89 मल्टीप्लाई बाई 11, तो ऐसे किस तरह से 9 को 9 एज it is उतार देने हैं, बस काम खत्म। इसको और इसको जोड़ दो, आठ को आठ को और 9 को जोड़ दो, ठीक है, आठ को और 9 को जोड़ोगे तो कितना होगा, आठ का आठ आठ उन्नीस सोलह एक सत्रह, सत्रह होगा ना, सत्रह और सत्रह को सात लिख दो, सत्रह का सात लिख दो और ये एक बचा, हासिल एक बचा और एक को इसमें प्लस कर दो, आठ और एक नौ, नौ सौ उनासी। बस ऐसे ही करने थे। ये हमारी थी 11 सीरीज मल्टीप्लाई बाई 2 डिजिट। ये हम लोगों ने सीखा कि 2 डिजिट को कैसे कैलकुलेट करते हैं। अगर हम बात करें 3 डिजिट 4 डिजिट, तो बस इसमें कुछ नहीं करने हैं, जे एज it is उसी प्रकार करने हैं जिस तरह से हमने यहाँ पे देखा। अब मान लो कि 3 डिजिट रहे तब क्या करें, 3 डिजिट रहे तब क्या करें, मान लो कि 2 2 2 मल्टीप्लाई बाई 11 रहे तब क्या करें, बताओ तब क्या करें। तो तब उसी तरह से करने हैं, एज it is 2 को 2 यहाँ पे लिख दो। अब इन दोनों को जोड़ो, 2 और 2 कितने होते हैं भाई, 2 2 4 होते हैं। चलो 4 को 4 एज it is लिख दो। अब इन दोनों को जोड़ दो, इन दोनों को जोड़ोगे तो कितना होगा 4, और ये 2 को 2 एज it is उतार दो, 2442। बस यही आंसर है इसका। अब ये समझने की बात है कि आखिर हमने किसने किया, 2 का 2 एज it is लिखा, 2 प्लस 2 ये सेकेंड स्टेप है, ये सेकेंड स्टेप में क्या है, फिर 2 और 2 को जोड़ रहे हैं, फिर थर्ड स्टेप में 2 और 2 को जोड़ रहे हैं, और फिर फाइनल स्टेप यानी फोर्थ स्टेप में हम इसको एज it is उतार रहे हैं। बस यही थे आंसर। 2 को 2 मैंने यहाँ पे 2 लिख दिया, 2 और 2 4 लिख दिया, 2 2 4 फिर लिख दिया, फिर 2 को 2 एज it उतार दिया। अब मान लो यहाँ पे रहे 295 मल्टीप्लाई बाई 11, 295 मल्टीप्लाई बाई 11, तो अभी इसको किस तरह से करोगे, एज it is उसी तरह से करने हैं, बस इसमें कोई छेड़छाड़ नहीं करने हैं, जिस तरह से मैं बता रहा हूँ उसी तरह से करना है। जैसे कि 5 को मैंने 5 एज it is लिख लिया, अब इन दोनों को जोड़ दिया, कितना 9 प्लस 5 कितना हुआ, नौ पाँच नौ पाँच चौदह का 4 हाथ में कितना 1, और 2 और 1 हाथ में जो था हासिल वो कितना हो गया, कितने कितने भाई 3, बस ओ सॉरी नौ नौ और दो ग्यारह, फिर इसको भी जोड़ने हैं, इसको भी जोड़ने हैं, ठीक है, इसको भी जोड़ने हैं, ठीक है ना। तो पहले हमने क्या किया कि नौ पाँच को पाँच एडिटिव रख दिया, फिर इसको इसको जोड़ा, नौ पाँच चौदह के चार जोड़ लिख लिया, चार लिख लिया, हाथ में कितना लगा एक, और नौ और दो ग्यारह और एक बारह का दो, यहाँ पे दो लिखेंगे, बारह का दो और दो और एक, दो और एक कितना तीन, ये हुआ बत्तीस सौ पैंतालीस। ये इसका करेक्ट आंसर है, समझे। हमने थोड़ा सा गलती मिस्टेक कर दिया, बाई मिस्टेक, ठीक है। तो ये हमारी आंसर थी, ये हमारी टू डिजिट थी। अब एक और एक एग्जांपल लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे मैंने कंफ्यूजन कर दिया आप सभी को। यहाँ पे लेते हैं, जैसे कि मान लो five nine two into eleven, इसको करने हैं, ठीक है, इसको करने हैं तो कैसे करेंगे, ये ओल्ड मेथड है, ये ओल्ड मेथड से हम लोग करते तो बहुत समय लगता, बहुत समय लगता। अगर हम इसको इस तरह से करेंगे तो किस तरह से होगा, टू को टू एज it is लिख देने हैं, इसको इसको जोड़ने हैं, नौ और दो तेरह के नौ दो ग्यारह के एक, हाथ में कितना हासिल एक, और फिर इसको इसको जोड़ो, नौ और पाँच कितना चौदह और एक पंद्रह के पाँच, हाथ में एक, पाँच है एक छः, पैंसठ बारह, छः हज़ार पाँच सौ बारह, ये हमारी आंसर रही। किस तरह से हमने क्या किया फर्स्ट स्टेप में, फर्स्ट स्टेप आपका ये है, इसको उतार दो। सेकेंड स्टेप इसको और इसको जोड़ो, इन दोनों को जोड़ो, नौ और दो को जोड़ो, नौ को और दो को जोड़ा मैंने तो यहाँ पे ग्यारह आया, ग्यारह को मैंने यहाँ पे एक लिखा। जब फिर से क्या हमारा थर्ड स्टेप क्या था कि नौ को और पाँच को मैंने जोड़ा, नौ को और पाँच को हमने जोड़ा तो नौ पाँच कितना होता है, नौ पाँच चौदह होता है, चौदह और एक हासिल था तो पंद्रह का मैंने पाँच लिखा, पंद्रह का पाँच लिखा। फिर यहाँ पे मैंने क्या किया कि पाँच और जो एक हासिल बचा था, पाँच और जो एक हासिल बचा था छः, पाँच एक छः, उसको मैंने यहाँ पे एज it is लिख लिया जोड़कर, समझ गए। ये हमारी थी थ्री डिजिट। अब इसी तरह से इसी अनुसार से हम लोग फोर डिजिट की ओर भी मूव ऑन कर सकते हैं। फोर डिजिट भी हमारी इसी तरह से बनेगी, फाइव डिजिट हो, सिक्स डिजिट हो, सेवन डिजिट हो, एज it is इसी तरह से बनेंगे, ठीक है, इसी तरह से बनेंगे। जैसा कि मान लो अगर फोर डिजिट हो तो हम क्या करेंगे, जैसे कि हम टू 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 एग्जाम्पल्स ले रहे हैं, एक प्यारा सा एग्जाम्पल्स जो है उसी अनुसार चलते हैं। जैसे टू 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 और टू हो गया और इसको मल्टीप्लाई करने हैं इलेवन से, ठीक है, two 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 multiply by eleven. अब इसको किस तरह से करोगे, जैसे कि मान लो टू को एज it is to, इन दोनों को जोड़ो, दो और दो चार, फिर इन दोनों को जोड़ो, दो दो चार, फिर इन दोनों को जोड़ो, दो दो चार, और फिर ये दो का दो, चौबीस हजार चार सौ बयालीस। समझ में आ रहा है? Are you understand?
समझ में आ रहा है ना किस तरह से किया। दो को दो मैंने यहाँ पे एज इट इज उतार दिया। फिर सेकेंड स्टेप मेरा क्या था, दो और प्लस दो चार, फिर थर्ड स्टेप दो प्लस दो चार, फिर फोर्थ स्टेप दो प्लस दो चार, फिर fifth step, fifth and final step two का two. Are you getting my point? बस यही थे। अब चलो हम एक प्यारा सा और एक क्वेश्चन लेते हैं इसी में फोर ही डिजिट में, जैसे कि nine five two eight into eleven, nine five two eight into eleven. अब इसको कैसे मल्टीप्लाई करेंगे, सेम उसी तरह से, जैसे कि एट का एट मैंने यहाँ पे लिख दिया। अब इन दोनों को जोड़ा, इन दोनों को जोड़ा, आठ और दो कितना दस, दस होते हैं, दस का जीरो, हाथ में कितना लगा एक, हासिल बचा ना एक। अब फिर इन दोनों को जोड़ो से थर्ड स्टेप में, पाँच और दो सात और एक आठ, आठ का आठ आठ डिजिट लिख लिया। और फिर अब इन दोनों को जोड़ो, फिर अब इन दोनों को जोड़ो, नौ और पाँच कितना होता है चौदह, नौ और पाँच कितना होता है चौदह, तो चौदह को हमने चार लिखा और हाथ में हमारा कितना हासिल बचा, हाथ में कितना हासिल बचा, तो हाथ में हमारे एक, सॉरी थोड़े से बीच में कॉल्स वगैरह आ गए थे, तो कितना चौदह का चार, हाथ में कितना बचा एक, एक बचा, और नौ और एक दस, नौ और एक दस, कितना हो गया, कितना हो गया एक लाख चार हजार आठ सौ आठ। ये हुआ हमारा आंसर। समझ में आया? Are you getting my point? जैसे कि आठ को आठ लिख दिया, दो आठ और दो दस को जीरो, हाथ में एक, फिर इसको थर्ड स्टेप हमारा क्या था, पाँच दो सात और एक जो हासिल था आठ, आठ को आठ मैंने लिख दिया, और पाँच और नौ पाँच तेरह और एक हासिल चौदह, चौदह और फिर आ, हाथ में बचा कितना एक, और नौ एक दस, नौ एक दस, दस को मैंने जिटिट दस लिख लिया। समझ में आया? इसी तरह से आप five digit, six digit, seven digit, eight digit, ten digit, कितना हो डिजिट हो आप बना सकते हो इसी अनुसार, इसी के थ्रू। ठीक है, अगर समझ में ना आए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। ठीक है, आप कमेंट करके पूछ सकते हो अगर समझ में ना आए तो, या फिर हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन अप किए हो आप, टेलीग्राम चैनल पे जाओ, वहाँ से आप पूछ सकते हो, आप वहाँ पे पर्सनली भी मैसेज करके पूछ सकते हो। एंड व्हाट्सअप ग्रुप भी आप सभी के लिए बनाया गया है, ठीक है। व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन अप हो करके आप पर्सनली भी मैसेज करके पूछ सकते हो, ये नहीं है कि हाँ आ, नहीं समझ में आ रहा तो नहीं, नहीं पूछेंगे, ऐसा नहीं है कुछ। अगर आपको समझ में आ रहा है तो मैं आपको कुछ क्वेश्चंस वगैरह दे रहा हूँ, आपको उसका आंसर कमेंट बॉक्स में देने हैं, ठीक है ना। बस मैं छः से सात क्वेश्चन दूंगा, आपको उसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करने हैं उसका आंसर्स वगैरह, ठीक है ना। फाइव डिजिट का सेम यही प्रोसेस होगा, ठीक है। फाइव डिजिट में एक और बढ़ेगा तो इस तरह से हम लोग ऐड कर लेंगे, ठीक है ना, जिस तरह से हमने यहाँ पे किया है, ठीक है। तो आप आशा करते हैं कि इलेवन सीरीज आपके कंप्लीट हो गए होंगे। इलेवन अगर दिखे, कहीं भी दिखे, इलेवन मल्टीप्लाई बाई कितना हूँ डिजिट, कितना हूँ डिजिट, आराम से कर लोगे, ठीक है ना, ठीक है। तो चलो अब मैं आप सभी को क्वेश्चन देता हूँ, ठीक है। आप क्वेश्चंस को बनाने हैं, बना करके आप सभी को आ, कमेंट बॉक्स में उसके आंसर पिन अप कर, आंसर गिवन करने हैं, ठीक है। तो चलो मैं क्वेश्चन देता हूँ। सबसे पहले नाइन्टी फाइव इंटू इलेवन लिखते रहना, ठीक है। फर्स्ट, सेकंड में आपका हो गया थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, सेवन, सिक्स ना, फिर फाइव, और ये हो गया सिक्स आपका, आ, और ये हो गया सेवन आपका, ठीक है, और ये आपका हो गया एट। ये आपका फाइव डिजिट का मैं दे रहा हूँ, ठीक है, फाइव डिजिट का ये आपको करके दिखाने हैं, ठीक है। आपको करके कमेंट बॉक्स में इसके आंसर गिवन करने हैं, ठीक है। आप इसको, इसको सॉल्व करके आप कमेंट बॉक्स में अपना आंसर दीजिए, ताकि मैं समझूं कि आप लोग अंडरस्टैंड कर चुके हो, ठीक है ना। आप लोग अगर आ, अच्छे तरीके से समझ रहे हो तभी और मज़े आएंगे। और ये एक बस नमूना था इसका vedicmaths का। अभी आगे हम जाएंगे तो और भी बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स मिलेंगे जिससे हम लोग कैलकुलेशन वास्ट कर सकते हैं, एकदम पूरा फास्ट कर सकते हैं, एकदम ऐसे कैलकुलेशन करोगे, ठीक है। इसके बाद से हमारी जो सीरीज होगी वो एक सौ ग्यारह, एक सौ ग्यारह होंगी, ठीक है। तो हम लोग इसी तरह से हमारी जितने भी सीरीज वगैरह हैं, जैसे ये हमारी इलेवन थी एक सौ ग्यारह हो गई, नाइन्टी नाइन को हम किस तरह से मल्टीप्लाई करेंगे एंड स्क्वायर कैसे निकालेंगे, नाइन्टी फाइव का हो गया, नाइन्टी टू का हो गया, कैसे निकालेंगे उसका, उसका स्क्वायर्स वगैरह, कितना हो डिजिट हो उसको कैसे हम मल्टीप्लाई करेंगे। जैसे कि मान लो कि सेवेंटी टू बाई सिक्सटी टू, इसको कैसे हम मल्टीप्लाई करेंगे एकदम जल्दी तरीके से, तीन डिजिट का हो, तीन डिजिट का हो, चार डिजिट का हो, पाँच डिजिट का हो, छः सौ तिरसठ में पाँच डिजिट का ऐसे मल्टीप्लाई करेंगे, कैसे करेंगे, ये सारे चीज़ हम लोग वहाँ पे जानेंगे एक अच्छे तरीके से।
एक सीक्वेंस वाइज में चलेंगे हम लोग टॉपिक के अनुसार, ठीक है। तो इसीलिए हमारे लिए कहीं ना कहीं हमारी vedicmaths इंपॉर्टेंट है। Are you getting my point? तो सबसे पहले हमारी मैथ फर्स्ट लेक्चर्स देखिए, उस पर कौन-कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है उसको आप कवर अप कीजिए, या फिर मैं vedicmaths समाप्त होने के बाद से मैं उस पर क्वेश्चंस वगैरह लगवाऊंगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमारी हो गई कि हमारी किस तरह से रहने वाली है। तो ये बस एक ट्रेलर था, बाकी फिल्म अभी पूरी बाकी है vedicmaths की। तो चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लासेस में, नेक्स्ट लेक्चर्स में। तब तक के लिए थैंक यू एंड बाय।